नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। शिवराज कैबिनेट बैठक आज, इस योजना को मिलेगी मंजूरी, हर महीने खाते में आएंगे एक हजार रुपए। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आज CM शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में अहम कैबिनेट बैठक होने वाली है। इस बैठक में लाडली लक्ष्मी योजना की तर्ज पर लाडली बहना योजना को मंजूरी दी जाएगी। बैठक मुख्यमंत्री आवास स्थित कार्यालय में होगी और सभी मंत्री इसमें वर्चुअली जुड़ेंगे। इस योजना से हर साल करीब बारह हजार करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्च पड़ेगा, जबकि पांच सालों में साठ हजार करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। भीषण सड़क हादसे में चौदह यात्रियों की दर्दनाक मौत, CM शिवराज ने किया मुआवजे का ऐलान। सीधी जिले के बड़खरा गांव के समीप मोहनिया टनल के पास हुए भीषण सड़क हादसे में चौदह यात्रियों की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि पांच यात्रियों की हालत गंभीर बनी हुई है। वहीं हादसे पचास से अधिक यात्री घायल हुए। घायल हुए लोगों से मिलने पहुंचे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घटना में मृत हुए लोगों को दस लाख रुपए राहत दिए जाने की घोषणा की है। मौसम में दिखेगा बदलाव, आज सक्रिय होगा नया पश्चिमी विक्षोभ। मध्य प्रदेश के मौसम में फिर से बदलाव देखने को मिलेगा। तापमान में हल्की गिरावट आएगी और बादल भी छाए रहने का अनुमान है। पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। एमपी मौसम विभाग के मुताबिक आज से उत्तर भारत में एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिसका असर तीन दिन रहेगा। सत्ताईस फरवरी तक तापमान में हल्की गिरावट देखने को मिलेगी। संविदा कर्मचारियों का प्रांतीय सम्मेलन आज, लंबित मांगों को लेकर आंदोलन की बनेगी रणनीति। राजधानी भोपाल में आज प्रदेश के सभी विभागों और उनकी परियोजनाओं में कार्यरत संविदा कर्मचारियों का प्रांतीय सम्मेलन राज्य पशुपालन प्रशिक्षण संस्थान सभागृह वैशाली नगर, कोटरा सुल्तानाबाद भोपाल में मध्य प्रदेश संविदा कर्मचारी अधिकारी महासंघ के तत्वावधान में आयोजित किया जाएगा। आज लंबित मांगों को लेकर आंदोलन की रणनीति बनेगी। मध्य प्रदेश में सरकारी नौकरी में ट्रांसजेंडर्स को भी अब बराबरी का मौका। मध्य प्रदेश में सरकार ने एक बड़ा ऐतिहासिक फैसला लिया। शिवराज सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए घोषणा की है कि अब प्रदेश में सरकारी नौकरी में ट्रांसजेंडर्स को भी बराबरी का मौका मिलेगा। सरकारी पदों पर सीधी भर्ती में उन्हें सामान्य कैंडिडेट की तरह ही बराबरी का अवसर दिया जाएगा। इसके लिए बाकायदा सामान्य प्रशासन विभाग ने आदेश जारी कर दिया है। लाखों कर्मचारियों को मिल सकती है अच्छी खबर। एक तरफ प्रोफेशनल सर्विस कंपनी की सर्वे रिपोर्ट में निजी कंपनी के कर्मचारियों के वेतन में दस फीसदी से अधिक की वृद्धि होने की संभावना जताई गई, वहीं दूसरी तरफ आगामी चुनाव से पहले सरकारी कर्मचारियों को भी सौगात मिलने की चर्चाएं तेज हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आगामी त्योहारी सीजन में केंद्रीय कर्मचारियों को चार फीसदी महंगाई भत्ते का लाभ, फिटमेंट फैक्टर में वृद्धि और आठवें वेतन आयोग पर फैसला होने की संभावना है।
पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों के लिए छात्रवृत्ति का आवेदन करने का आज अंतिम दिन। प्रदेश सरकार द्वारा उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है। इसमें पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों को भी पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति का लाभ शासन के द्वारा प्रदान किया जा रहा है। इसके लिए छात्रों से आवेदन ऑनलाइन बुलाए गए। एमपी टास और एनआईसी छात्रवृत्ति पोर्टल से आवेदन करने की अंतिम तारीख 25 फरवरी है। इसके बाद छात्रों के आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। यूजीसी ने उठाया बड़ा कदम, छात्रों के लिए शुरू होगी ये खास सुविधा। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के आवेदन शुरू कर दिए गए। इसी बीच विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने बड़ी घोषणा कर दी है। परीक्षा के लिए छात्रों की तैयारी को मद्देनजर रखते हुए यूजीसी ने देश भर में सहायता केंद्र खुलवाने का ऐलान कर दिया। स्टूडेंट्स की हिस्सेदारी बढ़ाने और जागरूकता के लिए देश भर में हेल्पलाइन सेंटर्स खोले जाएंगे। देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी में संबद्धता के लिए आवेदन 28 फरवरी तक। देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी से संबद्धता व उनके नवीनीकरण के लिए कॉलेजेस को ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया 28 फरवरी तक पूरी करनी होगी। उसके बाद 25 फीसदी लेट फीस लगेगी। इस बार यूनिवर्सिटी समय से दो माह पहले मार्च में ही निरीक्षण प्रक्रिया शुरू कर देगी। कॉलेजेस में एडमिशन प्रक्रिया के साथ संबद्धता जारी रहने का दौर शुरू हो जाएगा। दसवीं बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं में मंडल ने किया बदलाव। आगामी मार्च के माह में हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी की बोर्ड परीक्षाएं संपन्न होनी हैं, जिसके लिए माध्यमिक शिक्षा मंडल के निर्देशन में शिक्षा विभाग के द्वारा तकरीबन सभी तैयारियां पूर्ण कर ली गईं। इस बार बोर्ड की परीक्षा में एक महत्वपूर्ण बदलाव भी किया गया, जो ये है कि हर वर्ष की भांति इस वर्ष बोर्ड के परीक्षार्थियों को सप्लीमेंट्री उत्तर पुस्तिका नहीं मिलेगी। इसके स्थान पर मंडल ने परीक्षार्थियों को एक बार में ही बत्तीस प्रश्नों वाली उत्तर पुस्तिका देने का निर्णय पारित किया।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।